Hello everyone, welcome to Achievers Academy. तो हमने चैप्टर स्टार्ट किया था डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड, ठीक है। ये चैप्टर हमने स्टार्ट किया था डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड, और इसके अंदर हमने क्या-क्या पढ़ा था, एक ब्रीफ इंट्रो यहाँ पे हम करते हैं। हमने यहाँ पे क्लासिफिकेशन की थी, हमने पढ़ा था पहले टू किंगडम क्लासिफिकेशन, फिर हमने पढ़ा था थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन, फिर हमने पढ़ा था फोर किंगडम, और आफ्टर that जो सबसे वैलिड क्लासिफिकेशन थी फाइव किंगडम पढ़ी थी। जो टू किंगडम थी वो हमारी किसने दी थी, कार्ल लिनियस ने दी थी। थ्री किंगडम हमारी किसने दी थी, अर्नेस्ट हैकल ने दी थी। फोर किंगडम हमारी किसने दी थी, कॉपलैंड ने। और फाइव किंगडम हमारी दी थी आर एच विटेकर ने। टू किंगडम के अंदर हमने क्या क्या देखा था कि उसने इंक्लूड किया था प्लांट्स और एनिमल्स को। आफ्टर that three kingdom में प्लांट और एनिमल के साथ एक और आ गया था हमारा, that is protista pipe. Four kingdom में हमारा ये तीनों तो थे ही, प्लस हमारा मोनेरा यानी बैक्टीरिया ऐड हो गया था, और यहाँ पे हमारा ये था प्लस हमारा फंजाई ऐड हो गया था। तो इस तरीके से हमने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन देखी थी। फाइव किंगडम के अंदर सबसे पहले जो हमने स्टार्ट की थी that was Monera. पहली जो हमने पढ़ी थी that was Monera, ठीक है। मोनेरा का हमने क्या बताया था कि जो सोल मेंबर है यानी जो मेनली जो मोनेरा के अंदर इंक्लूड है that is bacteria, ठीक है। ये हमने पढ़ा था कि इसके अंदर जो मेनली आएंगे that was bacteria, ठीक है। फिर बैक्टीरिया हमने देखा था कि इस, इसकी जो मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी होती है वो बहुत वास्ट है, मतलब ये न्यूट्रिशन काफ़ी तरीके से लेते हैं, autotroph, heterotroph, chemosynthetic autotroph, heterotroph, इस तरीके से मतलब काफ़ी इसकी मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी थी। फिर हमने इसके अंदर क्या देखा था, बैक्टीरिया को हमने मोनेरा और कुछ स्पेशल इसमें जब हमने six class, six kingdom classification देखी थी, इसको दो के अंदर डिवाइड किया था, आर्की बैक्टीरिया, you bacteria. जो ट्रू बैक्टीरिया थे ये स्पेशल बैक्टीरिया थे, इनके अंदर जो, अ, सेल वॉल थी वो किसकी बनी थी, पेप्टिडोग्लाइकन। यहाँ पे हमारी थी स्यूडोम्यूरिन की। ये हमारे जो स्पेशल हैबिटेट्स यानी हार्श हैबिटेट्स में थे, ये नॉर्मल वाले थे जो हमारे। फिर हमने साइनोबैक्टीरिया देखा था जिसके अंदर हमने ब्लू ग्रीन एल्गी देखा था। साइनोबैक्टीरिया ब्लू ग्रीन क्यों बोल रहे थे, साइनो मतलब ब्लू पिगमेंट है तो ब्लू। ग्रीन, ग्रीन एल्गी में हमारा क्या होता है, जो मेन जो हमारा क्लोरोफिल होता है, पिगमेंट होता है, that is chlorophyll A. और सिमिलरली जो हमारा साइनोबैक्टीरिया होता है उसके अंदर भी क्लोरोफिल ए प्रेजेंट है, तो इसको हमने बोला था ब्लू ग्रीन एल्गी। फिर मैंने उसका डायग्राम आपको दिखाया था जिसके अंदर बोला था कि जो साइनोबैक्टीरिया है वो नाइट्रोजन को फिक्स करता है। क्यों? Because जो एटमॉस्फेयर में जो नाइट्रोजन है वो as it is plants consume नहीं कर सकते, तो उसको कंज्यूम करने के लिए उसको पहले ऐसी फॉर्म के अंदर लेके आना, जैसे आप आटा है उसको डायरेक्टली नहीं खा सकते, उसको हमें क्या होता है रोटी बनानी पड़ती है, उसके बाद हम उसको खाते हैं। सिमिलरली जो नाइट्रोजन है उसको एस फॉर्म में, अमोनियम की फॉर्म में लाना पड़ता है, तभी प्लांट्स उसको कंज्यूम करते हैं। तो उसको कंज्यूम करने के लिए उसमें जो हेल्प करते हैं वो हमारे कुछ नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरियाज हैं।
वो नाइट्रोजन फिक्टिंग फिक्सिंग बैक्टीरिया किसकी हेल्प से करते हैं, हमने पढ़ा था वो हेट्रोसिस्ट की हेल्प से करते हैं। फिर हमने देखा था जो नाइट्रोजन फिक्स होती है वो कैसे होती है। नाइट्रोजन से पहले हमारा क्या होता है, सॉरी एनओ, इस यहीं पे काट देती हूँ, एनओ नाइट्रेट नाइट्राइट बनता है। फिर हमारा यहाँ पे क्या बनता है, ये तो हमारा नाइट्राइट बन देगा, नाइट्राइट, और फिर हमारा नाइट्रेट बनता है। यहाँ पे जो हमारे बैक्टीरिया इन्वॉल्व हैं that is नाइट्रोबेसिटर और नाइट्रोकोकस। यहाँ पे जो बैक्टीरिया इन्वॉल्व थे that was Nitrosomonas और कोकस, ठीक है। अंडर मतलब सुनो ज़्यादा, मैं लिखना नहीं रही हूँ because ये सारा हम कर चुके हैं। आफ्टर that हमने क्या किया था कि बैक्टीरिया के अंदर हमने माइकोप्लाज्मा देखा था जो एनएरोबिक कंडीशंस में भी रहता है, प्लस वो क्या करता है आपका विदाउट सेल वॉल था, प्लांट्स और एनिमल्स में आपका इन्फेक्शन भी, भी कॉज कर रहा था। ये मोनेरा का हमने पढ़ लिया था। आफ्टर that जो सेकंड हमने किया था that was protista, protista, ठीक है। प्रोटिस्टा के अंदर हमने क्या किया था, जो प्रोटिस्टा है उसकी जो बाउंड्री है वो वेल डिफाइंड नहीं है, मतलब वास्ट है ये किंगडम, ठीक है। मतलब इसके अंदर एनिमल्स के भी इंक्लूड हो गए फीचर, प्लांट्स के भी इंक्लूड हो गए, आपके बैक्टीरिया के भी फीचर्स आ जाएंगे। इस तरीके से मतलब जो प्रोटिस्टा है उसकी जो बाउंड्री है वो वेल डिफाइंड नहीं है। फिर हमने प्रोटिस्टा के अंदर हमने क्या क्या पढ़ा था, जो प्रोटिस्टा है जो हमारा किंगडम है उसके अंदर जो मेनली स्पीसीज थी that was aquatic, मतलब पानी के अंदर जो स्पीसीज मिल रही थी। इसके अंदर हमने पढ़ा था क्रिसोफाइट्स, क्रिसोफाइट्स में हमने पढ़ा डाईएटम्स, प्लस हमने पढ़ा था इसके अंदर डेस्मिड। आफ्टर that हमने पढ़ा था डाइनोफ्लैजिलेट्स, फिर हमने पढ़ा था यूग्लिनॉइड्स, आफ्टर that हमने पढ़ा था स्लाइम मोल्ड्स, और फिर हमने पढ़ा था प्रोटोजोन्स। ये हमने किसके अंदर पढ़े थे, प्रोटिस्टा के अंदर। डाईएटम्स में हमने पढ़ा था सोप वॉल की तरह है, फ्रिस्ट्यूल यानी सिलिका का डिपॉजिशन है, डाईएटमस अर्थ बोलेंगे, और वो ग्रिटी होने की वजह से पॉलिशिंग वगैरह में हम यूज़ करेंगे। डेस्मिट्स को हमने गोल्डन एल्गी बोला था। इन दोनों को प्लस करेंगे, मतलब इन दोनों को मिला के हम बोल देंगे क्रिसोफाइट्स। ओके, आफ्टर that हमने पढ़ा था डाइनोफ्लैजिलेट्स, मतलब दो फ्लैजिला, एक लेटरल है एक ट्रांसवर्स है। काफ़ी कलर के डाइनोफ्लैजिलेट्स होते हैं, रेड, ब्लू, येलो, ग्रीन, पर जो मेनली जो एनसीईआरटी में गिवन है that is red dinoflagellate. उसके एग्जाम्पल हमने देखे थे गोनोलेक्स और जिम्नोडियम, ठीक है। सेलुलोज की स्टिफ प्लेट्स होती हैं हमारे डाइनोफ्लैजिलेट्स में। एक ये टॉक्सिन भी रिलीज करते हैं जिसको हमने नाम दिया था सेक्सी टॉक्सिन, क्योंकि अब ये हमारा मेनली मेराइन वाटर के अंदर मिलता है, मतलब सी वगैरह के, जहाँ पे सॉल्टी वाटर होगा, तो ये वहाँ पे जो फिशेस प्रेजेंट होगी उनको डिस्ट्रॉय कर देगा। सेकंड ये भी हो गया हमारा। आफ्टर that हमने पढ़ा था यूग्लिनॉइड्स। यूग्लिनॉइड्स क्या है, आपका जो प्लांट किंगडम है और एनिमल किंगडम के बीच का लिंक है।
लिंक किस तरीके से है? देखो प्लांट्स में क्या होता है हमारा फोटोसिंथेसिस प्लस अगर हमारा फेवरेबल कंडीशंस है, मतलब सनलाइट प्रेजेंट है तो यूग्लिना फोटोसिंथेसिस करेगा। अगर लाइट प्रेजेंट, लाइट प्रेजेंट नहीं है, सनलाइट एब्सेंट है, तो यूग्लिना क्या करता है आपका हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन शो करेगा, इसीलिए ये एक लिंक बनाता है। दूसरा पॉइंट आपको यूग्लिना में याद रखना है कि इसके अंदर सेल वॉल एब्सेंट होती है, मतलब सेल वॉल एब्सेंट होगी लेकिन एक प्रोटीन की लेयर प्रेजेंट है जिसको हमने बोला था पेलिकल। फिर हमारा था fourth slime moulds. Slime mould, यहाँ नाम से ही स्लाइम स्लाइमी सा समथिंग हो रहा है, तो ये फंगस लाइक प्रोटिस्टा होते हैं। फंगस लाइक प्रोटिस्टा इसको हम क्यों बोलते हैं? Because जब फेवरेबल कंडीशंस होती हैं, ठीक है, जब इसके फेवर में कंडीशन होंगी तो ये एग्रीगेट करके एक बॉडी बनाता है जिसको हम बोलेंगे प्लाज्मोडियम। लेकिन जब कंडीशंस इसकी अनफेवरेबल होती हैं, फेवरेबल नहीं होती, तो स्लाइम मोल्ड्स क्या करते हैं, कुछ फ्रूटिंग बॉडीज़ बनाते हैं जिनके अंदर हमारे स्पोर्स होते हैं। अब ये स्पोर्स इसलिए बनाते हैं because spores क्या होते हैं, आपके रेजिस्टेंट होते हैं। रेजिस्टेंट का मतलब जब जो कंडीशन अनफेवरेबल है तो उनको रेजिस्ट करने के लिए कि हमें मतलब कैसी भी कंडीशन हो हमें पढ़ाई करनी है, सिमिलरली स्पोर्स उसी कंडीशन में आपके बनते हैं स्लाइम मोल्ड्स में। फिर हमने पढ़ा था प्रोटोजोन्स। प्रोटोजोन्स के अंदर सबसे पहले जो हमने पढ़े थे फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स। फ्लैजिलेटेड के अंदर हमने क्या पढ़ा था, ट्रिप्नोजोमा, जो डिजीज कोज करता है आपका स्लीपिंग सिकनेस। फिर हमने पढ़ा था अमीबॉइड प्रोटोजोन्स। जो अमीबॉइड प्रोटोजोन्स का एग्जाम्पल हमने किया था एंटा अमीबा हिस्टोलिटिका, जो आपकी डिजीज कोज करेगा अमीबियासिस। थर्ड हमने यहाँ पे पढ़ा था सीलिएटेड, वो प्रोटोजोआ जिनके अंदर सीलिया प्रेजेंट है, जैसे पैरामीशियम। पैरामीशियम के अंदर आपके दो न्यूक्लियस थे, मैक्रो माइक्रो। आफ्टर that जो फोर्थ हमने यहाँ पे पढ़ा था, कौन सा पढ़ा था, सीलिएटेड हो गया, अमीबॉइड हो गया, फिर हमने पढ़ा था प्रोटोजोन्स, वो स्पोरोजोन्स, जिसके अंदर आपका गया प्लाज्मोडियम, यानी जो मलेरिया कॉज कर रहा था, फीमेल एनाफिलिस। ये दो हमारे किंगडम हो गए। उसके बाद जो थर्ड हमने करा था that was fungi. Fungi में हमने चार टाइप की फंजाई करी थी, फाइकोमाइसीट यानी lower fungi, ascomycete sac fungi, basidiomycete जो आपकी ब्रैकेट फंजाई जिसके अंदर मशरूम्स हैं, क्लब फंजाई, फिर है ड्यूटेरियोमाइसीट जो फंजाई इम्परफेक्ट है। इम्परफेक्ट क्यों बोल रहे हैं? Because in fungi के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते हैं बट ड्यूटेरियोमाइसीट के अंदर नहीं होता, इसीलिए इसको इम्परफेक्ट बोलेंगे। ये लोअर फंजाई है इसलिए इसमें ए सेप्टा प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है, बाकी इनके अंदर सेप्टा प्रेजेंट होता है। फिर इसके मेन मेन एग्जाम्पल्स हमने किए थे। आफ्टर that हमने किया था वायरस। वायरस के अंदर देखा था कि वायरस ए सेलुलर होते हैं, इनके अंदर जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो डीएनए हो सकता है या फिर आरएनए, दोनों प्रेजेंट नहीं होंगे।
ठीक है, इनके क्या होगा, जो जेनेटिक मटेरियल है बाहर एक प्रोटीन कोट है जिसको हमने कैप्सिड बोला था, और वो कैप्सिड किसका बना है, कैप्सोमियर्स का आपका बना होता है, उसके बाहर एनवेलप होगा। ये वायरस का हमने पढ़ा था। ऑब्लिगेट पैरासाइट है, इंट्रासेलुलर पैरासाइट है। से फिर हमने पढ़ा था वायरोइड्स, डी आ गया इसके अंदर, तो ये डिस्कवर किया था टीओ डाइनियर ने। ये क्या है, वायरस से छोटा होता है, लो मॉलिक्यूलर वेट होता है, प्लस इसमें आपका प्रोटीन कोट भी एब्सेंट है। प्रोटीन कोट एब्सेंट है, पी से हो गया, प्रोटीन कोट भी एब्सेंट है, तो डिजीज भी कॉज कर रहा है, that is potato spindle tuber disease. ठीक है, ये हमने वायरॉइड्स का पढ़ा था। आफ्टर दैट हमने किया था प्रायोन्स। प्रायोन्स क्या है, पी से रिलेटेड हो गया तो पी प्रोटीन से रिलेटेड हो जाएगा। यहाँ पे ये वो इन्फेक्शियस पार्टिकल हैं जो प्रोटीन्स के अंदर इनफोल्डिंग करेंगे। इनके अंदर आपका क्या था, जेनेटिक मटेरियल एब्सेंट था। पहले जो वायरॉइड्स था उनके अंदर प्रोटीन कोट एब्सेंट था, लेकिन प्रायोन्स में आपका जेनेटिक मटेरियल एब्सेंट है। अब जेनेटिक मटेरियल एब्सेंट है तो और ये डिजीज़ कौन सी कोज करेंगे आपकी, mad cow disease, bovine spongiform encephalopathy, जो किसके एनालॉगस है आपकी C J D, Creutzfeldt Jakob disease. फिर हमारा क्या होता है, जो लाइकन्स क्या होते हैं, लाइकन्स हमारे क्या होते हैं, जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन होगी एल्गी की और फंजाई की। फंजाई को हम बोल देंगे माइकोबायोंट, माइकोबायोंट, और एल्गी को हम बोलते हैं फाइकोबायोंट, फाइकोबायोंट। ये इनकी सिम्बायोटिक एसोसिएशन होती है। अब एल्गी में क्या है, ग्रीन कलर की होती है, आपका क्लोरोफिल प्रेजेंट है, खाना बनाएगी तो ये खाना बनाएगी तो ये फंजाई को भी दे देगी, क्योंकि सिम्बायोटिक एसोसिएशन है, भाईचारा है दोनों का। अब फंजाई इसको शेल्टर देती है रहने के लिए। ये तो लाइकन होता है। और माइक्रोराइजल एसोसिएशन वो होती है जब फंजाई आपकी हायर रूट्स के साथ एसोसिएट होती है, हायर प्लांट्स की जो रूट्स होती है ना उनके साथ अगर फंजाई एसोसिएशन एसोसिएट होती है, जैसे आपके एग्जांपल हो गया ग्लोमस, ठीक है, फॉस्फोरस के लिए एसोसिएट होगी, तो वो आपकी माइक्रोराइजल एसोसिएशन होती है। अब इसके हम कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, बाकी हमने पूरे चैप्टर का एक ब्रीफ रिवीजन कर दिया है। ये रिवीजन मैंने इसलिए किया है बिकॉज जो TGT Science में नॉन बायो के बच्चे हैं, अगर वो इतनी बार अगर सुनेंगे तो उनको चीज़ें ईजी लगेंगी थोड़ा। इन थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन, तो थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन हमारा किसने दिया था, अर्नेस्ट हैकल ने, ठीक है, अर्नेस्ट हैकल ने दिया था। तो थर्ड किंगडम वाज क्रिएटेड। अभी हमने देखा कौन सा था, पैप, ठीक है, तो प्रोटिस्टा इसके अंदर आपका ऐड हो गया था, ठीक है, ये आपका फोर्थ में ऐड हुआ और ये आपका फर्स्ट सेकंड में था। तो टू किंगडम किसने दिया था, कार्ल लिनियस ने।
फिर है थ्री डोमेन्स, यहाँ पे देखो थ्री किंगडम नहीं गिवन है, थ्री डोमेन्स, थ्री डोमेन्स का मतलब आपका सिक्स किंगडम। इसमें क्या हुआ था, आपका जो मोनेरा था जिसके अंदर बैक्टीरिया थे उसको आपका दो के अंदर कर दिया, आर्की बैक्टीरिया और यू बैक्टीरिया, बाकी सब जो थे वो यूकैरिया के अंदर डाल दिए। ये एक डोमेन हो गया, एक डोमेन ये हो गया और आपका ये एक हो गया, ये दो और ये तीन, इसलिए कि इस तरीके से आपके three domain plus six kingdom बोलते हैं। तो ये वाली जो classification that was given by Carl Woese Woese. फिर है वो कौन है जिसने क्लासीफाई किया एनिमल्स को कि ये एनिमल्स ऐसे हैं जिनके अंदर आरबीसी है और कुछ मैमल्स थे जिनके अंदर आरबीसी प्रेजेंट नहीं थी। ठीक है, ये मैंने आपके नोट्स में ऐड कर लेना। जो विद आरबीसी है उसको हम बोलते हैं एनाइमा, और जो आरबीसी नहीं है, जब ए वर्ड आ जाता है ना तो उसका मतलब आरबीसी नहीं है, तो इसको हम बोल देंगे एनीमिया। तो ये हमारा जो क्लासीफाई एनिमल्स को इसने ना एरिस्टोटल ने दो ग्रुप्स में क्लासीफाई कर दिया कि कुछ एनिमल्स है जिनके अंदर आरबीसी प्रेजेंट है, कुछ एनिमल्स है जिनके अंदर आरबीसी नहीं है। अब जिनके अंदर आरबीसी थी विद आरबीसी उसको एनिमा बोल दिया और विदाउट आरबीसी वालों को एनीमिया बोल दिया। तो ये हमारी दी थी एरिस्टोटल ने। फिर है जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन है, किसने दी? आर एच विटेकर ने। वॉज नॉट बेस्ड ऑन, मतलब जब, जब इसने क्लासीफाई किया था आपके मतलब डाइवर्सिटी में, तो इसने क्या बेसिस लिया था? तो फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप यानी इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप इसने लिया था। प्रेजेंस और absence of well defined nucleus ये इसने नहीं लिया था। मोड ऑफ रिप्रोडक्शन लिया था और सेल वॉल भी ली थी। फिर है बैक्टीरिया हैव कीमोसिंथेटिक न्यूट्रिशन। हमने बोला कि बैक्टीरिया में बहुत मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी होती है। ठीक है, कुछ बैक्टीरिया हैं जो ऑटोट्रॉप भी होते हैं जैसे ब्लू ग्रीन एल्गी वगैरह ये सब हो जाएंगे, लेकिन कुछ बैक्टीरिया ऐसे भी हैं जो मेनली जितने बैक्टीरिया हैं वो हेट्रोट्रॉप होते हैं। तो कीमोसिंथेटिक जो ये न्यूट्रिशन है वो किस तरीके से लेंगे? तो ये क्या करते हैं, जो इनऑर्गेनिक सबस्ट्रेट है, इनऑर्गेनिक जो सब्सटेंस है उनको ऑक्सीडाइज करते हैं। ठीक है, याद रखना कई बच्चे कई बार रिडक्शन लिखते हैं, तो ऑक्सीडेशन ऑफ इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस। फिर है इन मोनेरा, जो मोनेरा है, मोनेरा मतलब जो सोल मेंबर उस किंगडम का बैक्टीरिया है, मेनली बैक्टीरिया इसके अंदर इंक्लूड है। तो ड्यूरिंग रिप्रोडक्शन यहाँ पे ब्लैंक आएगा, ठीक है, ड्यूरिंग रिप्रोडक्शन ब्लैंक अकर्स। तो मोनेरा के अंदर जब आपका रिप्रोडक्शन होता है वो किस तरीके से होता है, ये हमने किया था कि मोनेरा जो बैक्टीरिया है उसके अंदर क्या होता है, आपका जेनेटिक मटेरियल एक सेल से दूसरे सेल के अंदर चला जाता है। अब जेनेटिक मटेरियल जब जाता है तो उसको हम क्या बोल रहे थे, ट्रांसफॉर्मेशन। तो some primitive method of DNA occur.
Red tides are is caused by, red tide कौन कोज करता है? गोनोलेक्स और जिम्नोडियम। डाइएटम्स और ये हमारे दोनों क्रिसोफाइट्स में, इसमें फ्रूटिंग बॉडीज बन रही थी, स्पोर्स थे, true fungus like protista. Edible ascomycete fungi, ascomycete को हम क्या बोलते हैं? सेक फंजाई, ठीक है, जिसके अंदर हमारा पेनिसिलियम भी आता है, एंटीबायोटिक्स, न्यूरोस्पोरा आता है, न्यूरोस्पोरा को ड्रोसोफिला ऑफ प्लांट किंगडम। फिर यहाँ पे हमें पूछा है जो एस्कोमाइसीट है उसके जो एडिबल है, मतलब एडिबल फंजाई कौन सी है, तो वो हमने दो पढ़ी थी, that was morels and truffles. Agaricus तो किसका आपका एग्जाम्पल था? बेसिडियोमाइसीट्स का, जो आपका ये मशरूम है जो हम खाते हैं, ठीक है, बेसिडियोमाइसीट्स का। तो इसका आंसर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। फिर है नाइन्थ क्वेश्चन, फंजाई में जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो किससे होता है? तो देखो एस्कोस्पोर्स होता है, एस्कोमाइसीट में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हमने क्या पढ़ा था कि एक फ्रूटिंग बॉडी बनी जिसको हमने स्पोरेंजियोफोर, ये स्पोरेंजियम बना दिया और इसके अंदर आपके स्पोर्स होंगे, ठीक है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? एस्कोकार्प। और जो अंदर जो स्पोर्स बने उसको बोल देंगे एस्कोस्पोर्स। इस तरीके से आपके एंडोजीनस स्पोर्स भी बनते हैं, लेकिन बेस आपके जो बेसिडियोस्पोर्स है वो इस तरीके से बाहर बनते हैं, आपके एक्सोजीनस होते हैं। ये ओके आपके बेसिडियोस्पोर्स, ठीक है। तो इसमें एस्कोस्पोर्स भी हो गए सेक्सुअल में, बेसिडियोस्पोर्स भी हो गए, लेकिन जू स्पोर हमारे कहाँ पे बन रहे हैं? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। जो मोटाइल स्पोर्स होते हैं उनको हम बोलते हैं जू स्पोर। तो ये कट हो गया, तो फर्स्ट ऑप्शन इनकरेक्ट। फिर इसमें भी जू स्पोर आ गया, इसमें भी जू स्पोर आ गया, तो आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया। ये भी आपका सेक्सुअल स्पोर है जो फाइकोमाइसीट्स का है, ये आपका एस्कोमाइसीट का सेक्सुअल स्पोर है, ये आपका बेसिडियोमाइसीट का सेक्सुअल स्पोर है। ड्यूटेरियोमाइसिन में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता, इसीलिए उसको इम्परफेक्ट फंजाई भी बोलते हैं <coughs> या फिर डस्टबिन ऑफ फंजाई भी बोलते हैं। थर्ड क्वेश्चन है virus that contain <coughs> virus that contain both DNA and RNA. वो कौन से वायरस है जिनके अंदर आपका डीएनए भी होता है आरएनए भी। मैंने क्या बताया था, वायरस है उसके अंदर या तो जेनेटिक मटेरियल डीएनए होगा या आरएनए होगा, कोई ऐसा वायरस नहीं है जिसके अंदर दोनों प्रेजेंट हो, तो नन ऑफ दिस। तो यहाँ पे हमारे कुछ क्वेश्चंस हो गए हैं, पूरे क्वेश्चन मतलब कम ही क्वेश्चन कराए हैं बिकॉज आप ओवरऑल एक चैप्टर का रिवीजन हो गया, पूरा रिवीजन भी मैंने करा दिया है, प्लस आप जो मैंने नोट्स फॉर्मेट में आपको पीपीटी प्रोवाइड की है वो दो से तीन बार पढ़ें, ठीक है। थैंक यू। अगर फिर भी कोई डाउट हो तो आप Telegram चैनल पे मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.